Hi guys, welcome back to my channel Richesh Mehra vlog और मैं हूँ रिचा। तो आज मेरा है karmarchatt का fast और आज कैसे कैसे पूजा होने वाली है वो मैं आपको आगे के vlog में दिखाऊंगी।
यहाँ पे मेरे हस्बैंड जी तैयार हो रहे हैं मुझे ड्रॉप करने के लिए जल्दी जल्दी से। karmarchatt की पूजा का टाइमिंग हमेशा ही लेट से होता है, बारह या एक बजे के बाद, इसलिए मैं हमेशा मम्मी के घर जाके ही रेडी होती हूँ। और यहाँ पे मेरी मम्मी पूजा का पूरा सामान लेके आ गई है मार्केट से। मम्मी के घर में पूजा करने जाने का रीज़न ही यही होता है क्योंकि मम्मी के घर के सामने ही सगरी बनाई जाती है। सगरी का मतलब होता है कि दो गड्ढा खोद दिया जाता है और उनके बीच में पाटा रख के या फिर बड़े से परात में शिव जी, गौरी गणेश, पार्वती मैया जी की प्रतिमा बनाकर उनकी पूजा की जाती है। और karmarchatt की पूजा होती है संतान के लिए। जिनकी संतान हो चुकी होती है वो तो karmarchatt का पूजा करते ही हैं, बट जिनको अभी तक नहीं हुआ है वो भी ये पूजा करते हैं। मंदिर के पास थोड़े ही दूर में और पूजा हो रही है, तो यहाँ पर मम्मी और मैं पूजा करके आ चुके हैं। पूजा करने के बाद मम्मी अपने बच्चों को पोथी मारती है, जिससे बच्चों की उम्र लंबी होती है और उनके जितने भी कष्ट हैं, दुख हैं, वो दूर हो जाते हैं। और पूजा करने के बाद हम खाते हैं पसेर चावल, जो कि रेड कलर का होता है, और छः प्रकार की भाजी। और इस दिन भैंस का ही दूध, दही, घी यूज़ किया जाता है। और खाने से पहले छः प्रकार के जानवरों के लिए निकाला जाता है। तो गाइज़ ये थी हमारी karmarchatt की पूजा। I hope कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो please do like, comment, share and subscribe to my YouTube channel which is Richesh Mehra vlog.